पल्लव सिसोदिया जी, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि सोशल मीडिया पर कुछ लिख देना या खबर में कुछ दिखा देना या फिर किसी ग्रुप में बैठ के कोई नारे लगा देने से क्या वाकई फ्रीडम ऑफ स्पीच का हनन हो जाता है?
देखिए, सोशल मीडिया एक नई रियलिटी है।
हम्म।
आ, आज आ, आ, हर एक आदमी आ, हर एक सब्जेक्ट पे एक अपना व्यू लेकर के सोशल मीडिया के थ्रू वो अपने अपने आप की अभिव्यक्ति करता है।
हम्म।
और इसके कारण से एक एक नई तरह का समाज में एक उन्माद आया है, या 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 ये कहना चाहिए कि everything is on a boiling point.
हम्म। बिल्कुल जी।
क्योंकि जो जैसे जैसे जो कश्मीर का मुद्दा है, तो जो कश्मीर की आज़ादी के फेवर में है वो भी उतने स्ट्रांग है सोशल मीडिया पे, और जो कश्मीर को आज़ादी ना देना चाहेंगे वो भी उतने स्ट्रांग है सोशल मीडिया पे।
हम्म। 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 हम्म।
और ये हर मुद्दे पे सोशल मीडिया हर एक मुद्दे को एक बॉइलिंग पॉइंट पे लेके जा रहा है।
बिल्कुल।
अब ये एक नई रियलिटी है, ये आने वाले समय में कहाँ पे जाके सेटल होगी ये एक आ, आ, समय के साथ ही पता चलेगा।
हम्म। बिल्कुल।
और जैसे ये भी होता है कि कुछ समय बाद में लोग थक जाएंगे अपने अपने उन्माद से ही, अपने खुद के ही उन्माद से, तो हो सकता है कि वो कुछ एक बैलेंस व्यू लेना शुरू करें अपनी बातों पे।
हम्म। जी। हम्म।
और दूसरा एक जो आ, एक कमेंट करा गया कि भाई स्वतंत्रता एक स्वच्छंदता नहीं होती है, तो इसमें तो कोई डिसएग्री करता ही नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
कोई समाज डिसएग्री नहीं करता, कोई सरकार डिसएग्री नहीं करती, कोई व्यक्ति डिसएग्री नहीं करता है। But as they say devil devil lies in the details, कि जब आप एक एक किस्से को देखें और एनालाइज करें कि अब जैसे कन्हैया कुमार का था, तो अब सबसे बड़ा सवाल तो ये उठ रहा है कि पुलिस ने निष्पक्ष जांच की है या नहीं की है, उनके पास में जो एविडेंस आई है वो रिलायबल है या नहीं है, अभी तक उसमें चार्जशीट फाइल नहीं हुई है, तो उस, उस एक छोटे से लड़के को इतने दिनों के लिए जेल में क्यों रखा गया।
हम्म। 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 बिल्कुल।
अब दूसरी बात यह है कि उस मान ले, मान लें कि उसने कुछ कश्मीर की आज़ादी के लिए नारे लगाए, अब उसके नारे को जेएनयू में तो आपने बंद कर दिया, पर जो उसको अपोज कर रहे हैं उन्होंने कश्मीर की समस्या को सॉल्व करने के लिए जो कि पिछले साठ साल से चलती आ रही है उसके लिए क्या किया, और उससे क्या वो प्रॉब्लम कम हो गई या सॉल्व हो गई।
हम्म। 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 बिल्कुल। बिल्कुल।
तो अब ये चीजें सोशल मीडिया तो एक डायलॉग का तरीका है, अभी सब एक उन्माद में है, किसी भी साइड में आप हो सब एक उन्माद में है, पर अब ये कहाँ जाकर के आ, सेटल होता है और इसको ये देखना होगा, और कौन किसको जिम्मेवार मानेगा और कौन किसकी जिम्मेवारी तय करेगा, ये सोशल मीडिया में बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि प्रेस वगैरह पे तो आप डायरेक्ट कंट्रोल लगा सकते थे, पर सोशल मीडिया के सेंटर्स कहीं अमेरिका में है, कहीं यूरोप में है, तो उन पे आप हाँ।
हम्म। हम्म। जी। वो ये देखना होगा और ये जी बिल्कुल। जी। बिल्कुल। हम्म। और शायद इसके लिए कोई अलग तरह के कानून लाने चाहिए और मेरे ख्याल से कानून
नहीं का, हर चीज कानून से तय नहीं होगी, इसको थोड़ा समय देना चाहिए और आ, सब हर एक जिसको अपना उन्माद है उसको दूसरे के उन्माद को भी थोड़ा समझना चाहिए।
जी। जी। और ये जी। बिल्कुल।